ਭਾਰਤ 'ਚ ਨਵੀਂ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਗਠਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ pakistan ਨੇ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਕਸ਼ਮੀਰ ਰਾਗ ਛੇੜ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। Army chief general Raheel Sharif ਨੇ ਕਸ਼ਮੀਰ ਨੂੰ pakistan ਲਈ ਗਲੇ ਦੀ ਨਸ ਦੱਸਿਆ ਹੈ। ਜਨਰਲ ਸ਼ਰੀਫ ਮੁਤਾਬਿਕ ਕਸ਼ਮੀਰ ਮੁੱਦੇ ਦਾ ਹੱਲ ਉੱਥੋਂ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਭਾਵਨਾਵਾਂ ਤੇ ਸੰਯੁਕਤ ਰਾਸ਼ਟਰ ਦੇ ਪ੍ਰਸਤਾਵ ਮੁਤਾਬਿਕ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਚੇਤਾਵਨੀ ਭਰੇ ਲਹਿਜੇ 'ਚ ਕਿਹਾ ਕਿ ਸ਼ਾਂਤੀ ਲਈ ਅਜਿਹਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਤੇ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਬੇਕਾਰ ਨਹੀਂ ਜਾਵੇਗੀ। ਉਧਰ ਭਾਰਤੀ ਨੇਤਾਵਾਂ ਨੇ pakistan ਵੱਲੋਂ ਅਜਿਹੇ ਬਿਆਨ ਆਉਣ ਦੀ ਸਖਤ ਸ਼ਬਦਾਂ 'ਚ ਨਿੰਦਾ ਕੀਤੀ ਹੈ।
मैं कहूँगा कि pakistan के chief of the army staff को इस तरीके के बयानात नहीं देने चाहिए। कश्मीर से pakistan का कुछ लेना देना नहीं है। कश्मीर के अंदर इलेक्शन हो रहा है और कश्मीर के लोग अपनी राय दे रहे हैं। pakistan हिंदुस्तान से इतनी दूर नहीं है कि उन्हें इस बात का पता ना चले कि कश्मीर के लोग अपनी राय से अपनी पसंद की सरकार चुन रहे हैं। अगर कश्मीर को वो अपने शहरग मानते हैं, अपने गले की रग मानते हैं, तो हम उस रग को काटने के लिए कॉम्पिटेंट हैं, ये बात उन्हें अच्छी तरीके से समझ लेनी चाहिए।
कश्मीर हिंदुस्तान का था, कश्मीर हिंदुस्तान का एक अभिन्न हिस्सा है और कश्मीर सदा सदा हिंदुस्तान का अभिन्न हिस्सा रहेगा। कल pakistan के फॉरेन Affairs मिनिस्टर, आज pakistan के army chief अनर्गल बयानबाजी कर रहे हैं। उन्हें ये जानना चाहिए कि pakistan पूरी दुनिया जानती है एक ऐसा देश है जो उग्रवाद का समर्थन करता है। हिंदुस्तान के खिलाफ pakistan में, चाहे वो pakistan ऑक्यूपाइड कश्मीर हो या दूसरा हिस्सा हो, उग्रवाद के कैंप्स चलाए जाते हैं। दाऊद इब्राहिम को pakistan संरक्षण देता है, ऐसे जघन्य अपराधी को। मौलाना मसूद अजहर जैसे जघन्य अपराधी को pakistan संरक्षण देता है। और इसके साथ-साथ सबने देखा कि ओसामा बिन लादेन तक pakistan में एबटाबाद में Pakistan Army के कैंप के पास छुपे मिले। तो अच्छा रहेगा pakistan के army chief बजाय हिंदुस्तान को नसीहत देने के अपने आंतरिक मामलों और अपने उग्रवाद का खात्मा करें। अगर उनमें थोड़ी सी भी लियाकत है तो वो सबसे पहले मौलाना मसूद अजहर, दाऊद इब्राहिम और ऐसे सब उग्रवादियों को फौरन हिंदुस्तान को दें। उसके बाद सारे उग्रवादी कैंप्स बंद करें, तब जाकर वो अपनी साफ नीयत साबित कर पाएंगे।
ਖਬਰਾਂ ਦੀ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ ਆਓ, ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਕਦੇ ਵੀ ਤੇ ਕਿਤੋਂ ਵੀ ਜੁੜੋ। ਆਪਾਂ ਮਿਲਾਂਗੇ Facebook ਤੇ, ਅਸੀਂ ਦਿਖਾਂਗੇ YouTube ਤੇ, ਸਾਨੂੰ ਫੋਲੋ ਕਰੋ Twitter ਤੇ। ਖਬਰਾਂ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਰਹੋ ਦਿਨ ਰਾਤ।